कोर्ट से Arvind Kejriwal को बड़ी राहत मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने Arvind Kejriwal को अंतरिम जमानत दे दी जब तक मामला बड़ी बेंच के समक्ष है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से तीन सवाल तय किए गए। सुप्रीम कोर्ट ने मामले को बड़ी बेंच के समक्ष भेजा है। सुजाता हमारे साथ सीधे ग्राउंड जीरो से जुड़ी हुई है। Over to you Sujata.
बिल्कुल, देखिए बहुत बड़ी राहत है Arvind Kejriwal के लिए। अंतरिम जमानत मिलने का मतलब है ई डी को झटका है, क्योंकि इस गिरफ्तारी को अवैध बताया था Arvind Kejriwal की तरफ से, और अब इस मामले में कहा गया है सुप्रीम कोर्ट की बेंच की तरफ से कि जब तक इस मामले को बड़ी बेंच सुनेगी तब तक अंतरिम राहत हम देते हैं Arvind Kejriwal को। ये बहुत बड़ी राहत है और इस केस में अब नई दिशा तय हो सकती है, क्योंकि एक फैसला नजीर बनता है बाकी फैसलों के लिए। अब देखना होगा कि आगे क्या होता है। फिलहाल बड़ी राहत है Arvind Kejriwal को। इक्कीस मार्च को इस मामले में गिरफ्तारी हुई थी Arvind Kejriwal की और ई डी ने कहा था कि वो सरगना है। सी बी आई भी कहती है कि Arvind Kejriwal ही इस पूरे घोटाले के सरगना है, लेकिन यह बहुत बड़ा झटका है।
सुजाता, एक चीज समझना चाहेंगे आपसे, पिछले दिनों राउज एवेन्यू कोर्ट ने भी Arvind Kejriwal को राहत दी थी, लेकिन हाईकोर्ट ने राहत पर रोक लगा दी थी। मामला सुप्रीम कोर्ट आया, अब इस मामले पर तस्वीर साफ हो गई है कि अंतरिम जमानत मिल गई है। अब ई डी का अगला कदम क्या होगा, क्योंकि मामला बड़ी बेंच में होगा। अब ई डी का अगला कदम क्या होगा, किस तरह से इस अंतरिम जमानत का विरोध कर सकेगी ई डी?
देखिए, ई डी के पास मौका होगा क्योंकि बड़ी बेंच को ये भेजा जाएगा मामला, और इसलिए जाहिर तौर पर ई डी के सामने मौका है, क्योंकि ई डी ये कह रही है कि प्रोसीड्स ऑफ क्राइम को लेकर भी बहुत सारे सबूत उसने जुटा लिए हैं और तमाम जो तफ्तीश है दो साल की उसमें क्या कुछ हुआ, तमाम जो कड़ियां हैं जोड़ ली गई हैं। गोवा के चुनाव में पैसा खर्च हुआ, किस तरह से विनोद चौहान नाम के एक शख्स का नाम भी सामने आया जिस पर यह आरोप है कि उसने पैसा डिलीवर किया था और पचास करोड़ से ज्यादा का प्रोसीड्स ऑफ क्राइम का जो मामला है वो सबूत के तौर पर पेश कर चुकी है ई डी। तमाम चीजें हैं जो ई डी ने कही है। ई डी के पास मौका होगा, लेकिन फिलहाल जो है Arvind Kejriwal की राहत है और अब ई डी को यह देखना होगा कि जो बड़ी बेंच होगी उसमें कब सुनवाई होती है, कितने दिन में सुनवाई होती है और ऐसा क्या नया ई डी अपनी तरफ से दिखा पाती है जिससे ऐसा लगे कि ई डी का पक्ष ज्यादा मजबूत है। क्योंकि आपको याद होगा ट्रायल कोर्ट ने ई डी के ही केस में Arvind Kejriwal को जमानत दे दी थी सेक्शन पैंतालीस के तहत, यानी आप इतने समय में कोई सबूत, प्रत्यक्ष सबूत आरोपी के खिलाफ पेश नहीं कर पाए। हालांकि वो मामला हाईकोर्ट में चल रहा है जिसमें सत्रह तारीख को फिर से सुनवाई होने वाली है, लेकिन इस बीच जो ओरिजिनल मामला था यानी इक्कीस मार्च को जो ई डी ने गिरफ्तारी की, Arvind Kejriwal ने उस गिरफ्तारी को ही चुनौती दी थी, अवैध बताया था। पंद्रह अप्रैल को, नौ अप्रैल के बाद पंद्रह अप्रैल को इस मामले में नोटिस दिया गया था। सत्रह मई को अंतिम सुनवाई हुई थी जब सुरक्षित रखा गया था फैसला, क्योंकि उसके बाद छुट्टियां हो गई थी। हालांकि Arvind Kejriwal को अंतरिम बेल चुनाव प्रचार के लिए भी मिली थी, जब वो दो जून को वापस उन्होंने सरेंडर किया था और वो वापस जेल गए थे। बाद में ट्रायल कोर्ट से उन्हें जमानत तो मिली, लेकिन हाई कोर्ट में उस पर स्टे लग गया। तो अब सी बी आई का मामला भी है, लेकिन ई डी के केस में फिलहाल बड़ी राहत है। और यह समझना जरूरी है कि जब एक जो मामला है उसमें क्योंकि ज्यादा जो जटिल मामला है, जो ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नियम है, नियम कानून जो है वो ई डी के पी एम एल ए के मामले में ज्यादा कठिन होता है जमानत पाना। इसीलिए अगर ई डी के केस में Arvind Kejriwal को ये राहत सुप्रीम कोर्ट से मिली है तो ये जाहिर तौर पर आगे Arvind Kejriwal का जो पक्ष है वो मजबूत करेगा और इसका प्रभाव आने वाले दिनों में सुनवाई के दौरान और जो फैसले हो।
सुजाता, Arvind Kejriwal का पक्ष मजबूत होगा। इसके पहले संजय सिंह को जमानत मिली, संजय सिंह जेल से बाहर आए, अंतरिम जमानत दूसरी बार मिली Arvind Kejriwal को, क्योंकि पिछले दिनों चुनाव प्रचार के लिए उनको राहत मिली थी। अब सबकी नजरें मनीष सिसोदिया पर होंगी, वो भी सुप्रीम कोर्ट का रुख कर सकते हैं, क्योंकि वो लंबे समय से Arvind Kejriwal के पहले से जेल में है वो, और इसी मामले में।
जी अरविंद Arvind Kejriwal ही नहीं, मनीष सिसोदिया आ चुके हैं सुप्रीम कोर्ट, उन्हें सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिली थी। दरअसल देखिए, Arvind Kejriwal और मनीष सिसोदिया का जो मामला है वो बिल्कुल अलग अलग है। और इस पूरे मामले में जो पहली बड़ी गिरफ्तारी हुई थी वो मनीष सिसोदिया की थी। मनीष सिसोदिया आबकारी मंत्रालय देख रहे थे, जितनी भी पॉलिसीज बनी उसमें वो साइन कर रहे थे, तो उनका डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट था। इसी वजह से उनके लिए बहुत ही मुश्किल हो रहा है इस पूरे मामले में जमानत पाना, इसीलिए उन्हें एक बार भी दो सालों में जमानत नहीं मिली है। लेकिन Arvind Kejriwal का मामला थोड़ा सा अलग है। Arvind Kejriwal इस कोई मंत्रालय नहीं संभाल रहे थे, आबकारी नीतियों में उन्होंने कहा कि डायरेक्शन मैंने दी थी कि कैसी पॉलिसीज बनानी है, लेकिन क्योंकि लिकर पॉलिसी बनाने की जिम्मेदारी उन पर नहीं थी, वो किसी मामले में इन्वॉल्व नहीं थे, इसीलिए कोई प्रत्यक्ष लिंक जो था Arvind Kejriwal का नहीं हो पाया। हालांकि।